नमस्कार दोस्तों, एलेक्ट्रो टेक्निक में आपका बहुत-बहुत स्वागत है मेरा नाम है पीके और आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि किस तरह से हम दो टूवे सुच को मिला कर एक इंटर्मेडियेट सुच बना सकते हैं गैस, एक्चुली मैंने एक वीडियो किया था टूवे सुच के उपर जिसमें मैंने बताया था कि किस तरह से हम आगे बढ़ेंगे तो पीछे वाले लाइट को आफ करते जाएंगे और आगे वाले को आउन करते जाएंगे टूवे सुच की मदद से तो उसके नीचे मुझे किसी मेरे सब्सक्राइबर ने कमेंट किया था कि सर क्या हम दो टूवे सुच को मिलाकर एक इंटर्मेडियर सुच बना सकते हैं तब ही मेरे दिमाग में एडिया आया कि क्यों न मैं इसके उपर एक वीडियो कर दूँ ताकि आप सभी को मालूम चल जाए कि हम बना सकते हैं और वाकई इस बात से मुझे बहुत ही खुसी होती है कि अगर हम कुछ पूराने चीजों को मिलाकर कुछ नया बना सके मज़ा आता है तो चलिए गास मैं आपको बताता हूं कि किस तरह से हम दो टूवे सुच को मिलाकर एक इंटर्मेडियर सुच बनाएंगे सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा इस काम को करने के लिए आपको चार्ट वे सुच की जरूरत परेगी और उसे पहले ये बताना चाहूंगा कि इंटर्मेडियर सुच का इस्तमाल कहां पर किया जाता है तो intermediate switch का इस्तमाल वहाँ पे किया जाता है जहाँ पे हमें एक ही light को तीन जगा से operate करने की जरूरत पड़ती है मतलब साफ है कि intermediate switch का उप्योग करके हम एक light को तीन जगा से operate कर सकते है तो चलिए मैं दिखाता हूँ आपको इसके लिए हमें चार two-way switch की जरूरत परेगी और चारों को कुछ इस तरह से लगाना है कि दो two-way switch को एक जगा लगाना है एक ही अस्तान पे दो two-way switch को और दो two-way switch को अलग-अलग अस्तान पे लगाना है एक को side में और एक को इस side में और बीच में बीच वाला जो अस्थान होगा हमारा वहाँ पे दो टूवे सुच को लगाना तो गाइस इसकी वायरिंग कनेक्शन किस तरह से होती है जरा वो समझ लीजिए तो यहां पे देखिए मैंने नमबर्स दिये हैं वन टू त्री करके नमबर दिये हैं यह नमबर्स हमें बताते हैं कि टर्मिनल कौन कौन से हैं जैसे टूवे सुच में क्या होता है तीन टर्मिनल होता है तो तीनों के मैंने वन टू त्री करके टर्मिनल नमबर दिये हैं ताक कौन से टर्मिनल से कौन से टर्मिनल में जा रहे हैं दूसरे सुच के कौन से टर्मिनल में वायर जा रहे हैं ओके तो सबसे पहले हमें करना पड़ेगा यहां से स्टार्ट करता हूं मैं जदा आसानी रहेगी जदा इजी रहेगी तो मैं यहाँ पर आपको दिखाना चाहूँगा कि यह जो दो वायर आप देख रहे हैं एक है neutral और एक है light यानि face तो face आएगी और एक पहले वाले two way switch के मध्य वाले टर्मिनल में यानि बीच वाले टर्मिनल में connect हो जाएगे जिसका number है two अब बचा number one और three तो number one वाले टर्मिनल यानि two way switch के जो उपर वाले टर्मिनल से जो वायर जा रही है वो यहाँ जो दो two way switch लगे हैं वहाँ के पहले वाले जो two way switch हैं उसके two number टर्मिनल यानि कि मध्य यानि बीच वाले टर्मिनल में हम इसे connect कर देंगे अब आया तीसरे नंबर यानि तीसरा नंबर का terminal तो तीसरे नंबर से एक wire ले के जाएंगे हम और यहां का जो दूसरा वाला 2S है उसके बीच वाले यानि नंबर 2 वाले terminal से connect कर देंगे देखें यहां पे हम क्या कर रहे हैं एक्चिली मैं आपको बताता हूँ कि इसमें हमने पावर दिया होता ऐसा एक टूए सुच में कि बीच में एक पत्ती लगे होती है धातो की जो कि हमेशा किसी ना किसी एक टर्मिनल से कनेक्ट रहती है तो मानलों अभी ये 3 से कनेक्ट है तो हमारा ये पावर आया और 3 में चल जाएगा क्योंकि 3 से कनेक्ट है तो 3 में जाएगा अब 3 वाला टर्मिनल का Wryear कहां कि ज़रो देखें तो यहां का जो दूसरे 2 वे सुच का जो पीच वाल टर्मिनल है उसमें आ जाएगा और जैसे कि मैंने अभी अभी पताए कि बीच वाला टर्मिनल से एक धातो हमेशा कि सी ना किसी टرमिनल से जूरा ड़ेता है अगर मान लीजिये यह one से जूरा है सबस्कून कीजिये यह one से जूरा है तो अभी यह पाउर यहां से आया यहां से ठी मेरेिए घ करी वान Sorry अब यहान से सपोस करना है कि मेरा नंबर वन का टर्मिनल में जुड़ा है ऐसे यह इसमें भी रह सकता है लेकिन सपोस करना है कि इसमें जुड़ा है तो यहां से फिर पावर यहां तक आ जाएगा हमारा अब अगर हमने अब अगर यहां पर suppose कीजिए sorry मैं मिस कर रहा हूँ कुछ तो मान लीजिए यहां से टर्मिनल 1 में जुड़ा है तो टर्मिनल 1 से कितने वायर आए हैं कितने वायर निकले हैं दो वायर एक तो यहां के लिए और दूसरा जो यहां के लिए ओके तो जो यहां आपको यहां से जो यहां आ रहा है नमबर 3 में अब अगर हम suppose करें कि इसका जो मद्दे बिंदो इसका जो मद्दे टर्मिनल है बीच वाले टर्मिनल अगर यह 3 से जुरा है 3 से touch के condition में है ऐसे condition में है कि 3 से touch हुआ हुआ है तो फिर से power इसमें चला जाएगा इस वायर में बीच वाले टर्मिनल में और बीच वाले से जो वायर निकला है हमारा वो कहा गया है वो हमारे light को जा रहा है तो इस तरह से power हमारे light में आ जाएगे अगर suppose किजिए इसके विपरित support किजिए कि अगर ये 3 में न touch रहके अगर ये 1 में touch रहे तो क्या होगा तो होगा यूँ कि ये तो 1 में touch हुआ तो 1 वाला वायर आपको इस वाले 2SW के 1 वाले टर्मिनल में आ रहा है और यहां से यहां आ जाएगा और ये चुकी 1 में touch है अभी अभी हमने 1 में touch कर रहा था इसको तो ये 3 में touch होगा जब ही हमारा power फिर से उसमें जाएगा और उसमें से इस वायर में आएगी इस वायर में आने के बाद हमारा light glow होगा light जालेगा तो इस तरह से अगर हमें मान लो यहां से on करना है फिर यहां से आके off करना है फिर यहां से on कर देना है तो हम कैसे करेंगे हम इसी तरह समझेंगे इसको अब सपोस किजिए कि यह जो two वाला two number का terminal है वो इस से जुड़ा है one से ठीक है तो one से power इस नाएगी वोोके चुक्यों इसमें face है तो face one से जुड़ा और वोन से इसमें आएगा face फिर यहां के two में आया है ठीक है अब इसको सपोस कीजिए कि ए three मैं जुरा है तो three से फिर power यहां आएगा फिर यहां से यहां जाएगा फिर यहां से अगर 3 में ये भी जुरा है बीच वाला टर्मिनल 3 में जुरा है तो फिर बीच वाले से पावर होके हमारा उस लाइट को जाएगा जो कि लाइट जाने लगेगी अगर हमें, अब इसे अगर हमें आफ करना है वहाँ से हमने 1 में लगाया one के तरफ touch किया touch हुआ किसी भी तरह से अगर हमने push किया push करने से one में अगर touch हुआ तो हमारा light glow हुआ light जला माल लो हम दूसरे अस्थान पे पहुँचे यह हमारा अस्थान number one है अगर हम दूसरे अस्थान पे पहुँचे और हमें चाहिए कि हम उस light को off करना है हमें उस light को off करना है तो हमें क्या करना पड़ेगा हमें करना क्या पड़ेगा यह जो three से हम देख रहे है three से touch है तो जिस भी situation में रहेगी सुच जैसे भी situation में रहेगी हम उसे push करके उसके विपरित situation में ला देंगे तो तब हमारा क्या होगा कि ये 1 से touch हो जाएगा 3 के बजाए 1 से touch हो जाएगा जब 1 से touch हो जाएगा तो power इसमें आएगी इस wire में इस wire में आके चुकि हमारा यहां पर अभी भी 3 से touch है तो light off हो जाएगी अब अगर हमें यहां पर आके फिर से उसको on करनी है तो हमें क्या करना पर एगा इसको 3 अगर यह 3 में touch है तो हम उसके विपरित उसे हम push करेंगे बटन को 2 वे switch को ताकि यह 2 और 1 touch हो जाए बीतर से तब हमारा क्या होगा light जनने लगेगा गैस उमीद करता हूँ आपको यह समझ में आ रहा होगा हाँ और एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप चाहते हैं कि इस फोटो को आप अलग से अपने मोबाइल फोन में डाउनलोड करें तो मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दूँगा आप लीज वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं डाउनलोड करके अच्छे से समझ सकते हैं देख सकते हैं बार बार अपने अनुसार उसे परक सकते हैं देख सकते हैं देख के समझने की कोशिस कर सकते हैं लेकिन मुझे तो पूरा भिष्वास है आपको जिस तर से मैंने बताए आपको समझ में आ गया होगा तो अगर यह वीडियो समझ में आया तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक कीजिए आपके लिए और आगे वीडियो बनाता रहूँगा और प्लीज प्लीज अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लिजिए ओके गाईश थैंक्स पर वाचिंग